मुजफ्फरपुर की शाही लीची का स्वाद अब केवल बिहार के लोग ही नहीं चखेंगे, बल्कि कई राज्यों के लोग भी इसका लुत्फ उठा पाएँगे। बिहार की लीची अब हवाई जहाज से महानगरों तक पहुंचाई जाएगी। बिहार की शाही लीची दरभंगा एयरपोर्ट से स्पाइस जेट के माध्यम से 20 मई से वाया दरभंगा, दिल्ली, मुंबई, बेंगलुरु और अहमदाबाद भेजने की शुरुआत की जा रही है। एयर इंडिया ने बिहार लीची उत्पादन संघ से करार किया है। करार के मुताबिक कंपनी छह टन लीची रोज इन महानगरों में चालीस रुपए प्रति किलो भाड़ा के हिसाब से भेजेगी। बिहार लीची उत्पादन संघ के अध्यक्ष बच्चा प्रसाद ने बताया कि दरभंगा से हवाई मार्ग लीची भेजने से किसान और व्यापारियों को लाभ की उम्मीद है। आपको बता दें कि ट्रेन से लीची भेजने के बाद ये संभावना जताई जा रही थी कि लीची खराब हो सकती है। अब लीची एक दिन में महानगरों तक पहुंचाई जाएगी, इसलिए यह ताजा रहेगी। महानगर में इसकी कीमत आठ सौ रुपये में से दो हजार रुपये बॉक्स तक आसानी से मिल जाएगी। दरभंगा एयरपोर्ट पर 20 मई से लीची भेजने की तैयारी पूरी कर ली गई है। इसके लिए एयरपोर्ट के पश्चिमी दरवाजे पर शेड बनाया गया है, जहां से कार्गो में लीची की बुकिंग होगी। इन महानगरों में रहने वाले लोगों को भी आसानी से उनकी पसंदीदा लीची उपलब्ध हो सकेगी। हवाई मार्ग से चंद घंटे में लीची सैकड़ों किलोमीटर दूर तक पहुंच जाएगी। इसके सड़ने और गलने का भी खतरा कम हो जाएगा। 16 जून तक किसान अपनी लीची हवाई जहाज से भेज सकेंगे। अध्यक्ष बच्चा प्रसाद ने कहा कि पवन एक्सप्रेस से भी लीची भेजने की तैयारी की जा रही है। एक्सप्रेस में पार्सल वैन जोड़ने के लिए रेलवे ने अपनी सहमति दे दी है। दरभंगा एयरपोर्ट से लीची अन्य राज्यों में भेजने के लिए से किसान काफी खुश है। किसानों ने बताया कि समय पर लीची बिक जाने से उनकी आमदनी बढ़ेगी। इससे लीची उत्पादन के प्रति किसानों का लगाव भी बढ़ेगा। लीची उत्पादन मनोहर ने बताया कि समय पर लीची नहीं बिकने की स्थिति में कई वर्ष आमदनी कम हो जाती है। अब हवाई मार्ग से लीची को बाहर भेजा जाएगा और इसकी मांग और भी बढ़ेगी। लीची को अब बड़ा बाजार मिलने से उत्पादकों को आमदनी बढ़ेगी। आपको बता दें कि मुजफ्फरपुर की शाही लीची देश और विदेशों में भेजा जा रहा है। इसके स्वाद को लेकर काफी चर्चा बना रहता है। अब महानगरों के लोग भी मुजफ्फरपुर की शाही लीची का स्वाद ले सकते हैं। Bureau report, good morning Bihar.